मैं डॉक्टर इरशाद खानम और आप सभी लोग देख रहे हैं आपकी अपनी यूट्यूब चैनल iLawTalks। गवाह की गवाही में अगर कोई गलती हो गई हो तो उसमें सुधार किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, तो उसी विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। ये विषय दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 278 से संबंधित है। न्यायालय द्वारा साक्षी के बयान पूरे हो जाने पर मजिस्ट्रेट साक्षी की अभिलेख उसी भाषा में तैयार करेगा जिस भाषा में साक्षी ने बयान दिए थे। जो साक्षी है, जो गवाह है, उसका जब बयान पूरे हो जाते हैं तो मजिस्ट्रेट उस भाषा में, जिस भाषा में उसने बयान दिए हैं, उसी भाषा में उसके बयान को लिखेगा, दर्ज करेगा। लेकिन क्या मजिस्ट्रेट द्वारा साक्ष्य अभिलेख यानी कि दस्तावेज तैयार होने के बाद भी साक्षी के बयान गलत लिखा जाते हैं, तब उन बयानों या कथनों में संशोधन किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है? तो दंड प्रक्रिया संहिता 1973 धारा 278 में इस प्रश्न का जवाब दिया हुआ है, तो हम उसको देख लेते हैं। सबसे पहले हम उसकी डेफिनेशन को देखते हैं। जब ऐसा साक्ष्य पूरा हो जाता है तब उसके संबंध में प्रक्रिया। उपधारा 1, जैसे जैसे प्रत्येक साक्षी का साक्ष्य जो धारा 275 धारा 276 के अधीन लिया जाए पूरा होता जाता है, वैसे वैसे वह यदि अभियुक्त हाजिर हो तो उसकी, या यदि वह प्लीडर द्वारा हाजिर हो तो उसके प्लीडर की उपस्थिति में साक्षी को पढ़कर सुनाया जाएगा और यदि आवश्यक हो तो शुद्ध किया जाएगा। यानी जब गवाह के कोर्ट में बयान लिए जाते हैं, उसके बयान जब पूरे हो जाते हैं तो अगर अभियुक्त हाजिर हो या फिर आ, उसका प्लीडर यानी कि वकील हाजिर हो तो उसने साक्षी उनकी उपस्थिति में, दोनों की उपस्थिति में साक्षी ने जो भी बयान दिया हो उसको पढ़कर सुनाया जाता है कि आपने ये बयान दिया है, क्या ये सही है। अगर उसमें कोई चीज़ गलत हो जाती है तो फिर उसको में सुधार किया जा सकता है। उपधारा 2 क्या कहती है, यदि साक्षी साक्षी के किसी भाग की शुद्धता से उस समय इनकार करता है जब वह उसे पढ़कर सुनाया जाता है तो मजिस्ट्रेट या पीठासीन न्यायाधीश साक्ष्य को शुद्ध करने के बजाय उस पर साक्षी द्वारा इस बाबत की गई आपत्ति का ज्ञापन लिख सकता है और उसमें ऐसी टिप्पणियां जोड़ देगा जैसा वो आवश्यक समझता है।
अब उपधारा तीन क्या कहती है? यदि साक्षी का अभिलेख उस भाषा से भिन्न भाषा में है जिसमें वह दिया गया था और साक्षी उस भाषा को नहीं समझता है, जैसे मान लीजिए कि गवाह जो है वो हिंदी भाषा जानता है, उसने हिंदी में अपनी बात कही है, अपने बयान दिए हैं, लेकिन बयान उसके दर्ज कर लिए जाते हैं इंग्लिश में और जब उसको पढ़कर सुनाया जाता है तो वो नहीं समझ पाता है कि मैंने क्या कहा है। उसे ऐसे अभिलेख का भाषांतरण उस भाषा में जिसमें वह दिया गया था अथवा उस भाषा में जिसे वह समझता हो सुनाया जाएगा। किसी वारंट मामले या सत्र न्यायालय मामले में न्यायालय द्वारा साक्षी के साक्ष्य अभिलेख तैयार हो जाने के बाद मजिस्ट्रेट साक्षी एक वकील की उपस्थिति में साक्ष्य दस्तावेज को पढ़कर सुनाएगा। अगर कोई वारंट मामला है, सत्र न्यायालय का मामला है, तो न्यायालय क्या करेगा, वो साक्षी को जो साक्षी के अभिलेख तैयार करेगा, वो तैयार हो जाने के बाद मजिस्ट्रेट साक्षी यानी कि गवाह और वकील की उपस्थिति में उस साक्षी के दस्तावेज को पढ़कर सुनाएगा। अगर साक्षी के किसी भाग में वकील या साक्षी को, गवाह को त्रुटि लगती है, गलती लगती है, मिस्टेक लगती है, तब मजिस्ट्रेट ऐसी भूल, ऐसी मिस्टेक, ऐसी त्रुटि को लिखेगा एवं आवश्यक होगा तो तुरंत उसमें संशोधन भी कर सकता है। अगर साक्ष्य अभिलेख की भाषा भिन्न है और साक्षी को समझ में नहीं आ रही है, तब न्यायालय साक्ष्य दस्तावेजों को उसे भाषा में भाषांतरण करेगा, यानी जिस भाषा में उस व्यक्ति को समझ में आएगी उस भाषा में उसको रूपांतरित करके सुनाएगा। अगर हम सरल शब्दों में कहें तो हम ये कह सकते हैं कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 278 यह सुनिश्चित करती है कि पहला, साक्षी का साक्ष्य ठीक दर्ज किया गया है या नहीं, और दूसरा ये कि साक्षी को कोई त्रुटि लगे, कोई गलती लगे, कोई मिस्टेक लगे, कोई भूल लगे तो उसमें सुधार का उसे अवसर देगा। तो मित्रों, ये वीडियो महत्वपूर्ण था उन लोगों के लिए जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और जो विधि के समस्त विद्यार्थी हैं उनके लिए भी। इस वीडियो पर अगर आप कोई कमेंट्स करना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।